हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। भगवान आप सबको खुश रखे और ढेर सारी खुशियाँ दे। वीडियो दोस्तों लास्ट तक देखें। आज हम नए तरीके से tikki बनाने जा रहे हैं, वो भी बिना बेसन के। तो वीडियो लास्ट तक देखें आप लोग। तो इधर हमने चार पांच उबले आलू लिए हैं, उनको कद्दूकस कर लिया है। ये चावल का आटा है और ये टमाटर हैं, प्याज, हरी मिर्च, इनको काट लिया है बारीक बारीक। आप लोग चाहें तो कद्दूकस कर सकते हैं। तो हमने बारीक बारीक काट के और आलू में डाल रहे हैं, मिक्स करेंगे इन्हें। इसके बाद चावल का आटा है, वो भी आलू आलू के भरते में डाल देंगे। इसके बाद स्वाद अनुसार नमक डाल रहे हैं दोस्तों। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। एक चम्मच धनिया डाला है और आधा से आधा चम्मच हल्दी डाल दी है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मैश करेंगे। तो अच्छे से मैश करना है, बहुत अच्छे से। तो जितना अच्छा मैश होगा उतनी अच्छी हमारी tikki बनेगी। तो मैश कर लिया है दोस्तों। इसके बाद हाथों में अपने रिफाइंड लगाएंगे, रिफाइंड या तेल जो भी हो, तो रिफाइंड लगाएंगे हाथों में। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से हम बना रहे हैं tikki. तो इसी तरह हमें सारी tikki बनानी है।
तो दोस्तों हमारी tikki बन चुकी हैं। तो देखिए इस तरह बनी है हमारी tikki. तेल हमारा इधर गर्म हो चुका है। अच्छे से तेल जब गर्म हो जाएगा तभी tikki डालेंगे। तो तेल हमारा दोस्तों गर्म हो चुका है, अब हम डाल रहे हैं इसमें tikki. एक एक करके डालनी है और दो बार में हम तलेंगे इन्हें। और बहुत अच्छी कुरकुरी tikki बनी थी दोस्तों, बहुत अच्छी। एक बार आप लोग इस तरह से tikki बनाकर ज़रूर देखिएगा। और बहुत जल्दी भी बन जाती हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो देखिए दोस्तों हमारी tikki एकदम कुरकुरी हो चुकी हैं, सुनहरी सुनहरी। अब इन्हें जो ज़्यादा अच्छी तल चुकी हैं उन्हें निकाल लेंगे। तो बहुत आराम आराम से इन्हें पलटना है, नहीं तो फूट जाएंगी। तो देखिए दोस्तों, ये देखिए कि कुरकुरी एकदम लाल बहुत अच्छी tikki तल बन चुकी हैं। और जो इधर हमारी tikki बची हुई हैं उन्हें भी हम थोड़े थोड़े करके एक एक दो दो करके डाल देंगे, तो तब तक वो भी तल जाएंगी। तो इधर हम जो तल चुकी हैं उन्हें देख रहे हैं कि अच्छे से तल चुकी हैं या नहीं, और उनको भी निकाल लेंगे। तो वो निकाल लिए हैं जो तल चुकी हैं। इसके बाद बची tikki फिर से इसी में डाल रहे हैं और इन्हें भी अच्छे से तल लेंगे। पहली बार तो ज़्यादा अच्छे पलट नहीं पाए तो वो थोड़ी वैसी बनी है, लेकिन ये तो बहुत अच्छी एकदम बहुत अच्छे से पलट दिया था, तो बहुत अच्छे से तल रही हैं। वो थोड़ी जल्दी पलट दी थी इसीलिए हल्का ज़्यादा नहीं फूटी हैं, लेकिन हल्की फूट गई थी। तो ये देखिए बहुत अच्छी बनी है। तो थोड़ी देर जब पलटना थोड़ी देर में ही, तुरंत नहीं पलटना है। तो इसी तरह दोस्तों हमने सारी tikki जो है वो निकाल ली हैं और देखिए इस तरह से हो चुकी है हमारी tikki. देखिए दोस्तों एकदम कुरकुरी सी tikki बनी है, बहुत अच्छी।
देखिए दोस्तों, बहुत अच्छी tikki बनी है। अगर आप लोगों को हमारी ये tikki पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताना कि हमारी tikki कैसी बनी है। और ये चटनी जो है वो भी हमने अपने हाथ से बनाई है, टमाटर और प्याज की चटनी है ये। तो आप लोगों को हमारी tikki और चटनी के साथ आप लोग भी आइए और tikki और चटनी का मज़ा लीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, आप लोगों को हमारी tikkirecipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट में ज़रूर बताएं कि हमारी tikki कैसी बनी है। फिर मिलते हैं एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।